हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से selectivelearningadda में। तो आज हम प्यारे बच्चों पढ़ने वाले हैं क्या, एक हमारे पास गोलीय कोश है और उसके कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता मुझे पढ़नी है। क्या पढ़नी है? वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एक हमारे पास एक समान रूप से है ना आवेशित गोलीय कोश है, जिसके कारण मुझे क्या निकालना है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। या इसको आप ऐसे भी कह सकते हो, एक बिंदु आवेश के कारण क्या, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता उस बिंदु के अंदर और उस बिंदु के बाहर और उस बिंदु के पृष्ठ पर बात करने वाले हैं। यानी कि हम यहाँ पे क्या मान रहे हैं, एक गोले को है ना बिंदु मान रहे हैं। चलो आगे समझ लेंगे ना बिंदु क्यों मानते हैं, ये तो जब हम आगे प्रूव करेंगे तो उसके बारे में आपको समझ में अच्छे से आ जाएगा। तो चलो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। अगर आप हमारा पिछला वाला वीडियो नहीं देखे हैं ना तो आप ज़रूर देख के आएँ, बड़ा बढ़िया टॉपिक है। ठीक है, तो हमारे पास क्या है भाई, एक आवेशित गोलीय कोश है। क्या है? आवेशित गोलीय कोश है। अब यहाँ पे अच्छे से समझते जाएंगे। ठीक है, इसका जो डायग्राम होता है ना बहुत बड़ा बनता है, तो आपको अच्छे से समझना है। देखो एक हमारे पास क्या है, एक गोलीय कोश है। क्या है बोलो, <laughs> नहीं समझ में आया। गोलीय कोश है, गोलीय कोश कभी देखें? बहुत आप फुटबॉल या आ, क्या देखे होंगे, वेट बॉल खेले हैं कि नहीं खेले हैं? खेले हैं तो देखे हैं भाई। तो वो जो बॉल है ना या फुटबॉल है, अंदर खोखला होता है कि नहीं होता है? तो सेम वो ऐसा ही आपका ये गोला है। ठीक है, बस ध्यान रखना है इसके पृष्ठ पर क्या है, आवेश हैं। क्या है? पृष्ठ पर आवेश हैं। और हमें उस पृष्ठ के कारण उसके अंदर पृष्ठ पर और उसके बाहर क्या निकालना है, इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। तो चलो बिना किसी देरी के ना बात करते हैं इस पर। ठीक, तो हम क्या करते हैं, इसको आवेश देते हैं। कितना आवेश देते हैं बोलो? अरे सर मैं इसको प्लस क्यू आवेश दूंगा, बताना मत किसी को, किसी को नहीं, साइलेंट। प्लस क्यू आवेश हमने इसको दिया, कितना आवेश दिया? क्यू। कितना दिया? क्यू। और इससे बोल दिया शांत रहना, तेरा पृष्ठ कितना है? ए। कितना है? ए। और इसका जो क्षेत्रफल होगा कितना होगा? फोर पाई आर स्क्वायर होगा। एक जो गेंद होता है, इसके कान में ऐसे बोलूँगा, तुम्हारा जो पृष्ठ है ना का क्षेत्रफल जो है ना वो कितना होता है? फोर पाई आर स्क्वायर, ध्यान रखना। <laughs> क्या होगा? फोर पाई आर स्क्वायर। अच्छा अच्छा, ऐसा क्यों इसके कान में बोल रहा हूँ? क्योंकि जैसे मैं इसके कान में बोलूँगा ना तेरा पृष्ठ इतना है और आवेश इतना है, ये कहेगा हमारा निकाल लो, क्या हमारा निकाल लो।
पृष्ठ आवेश घनत्व, ठीक है। तो देखो हमें क्या करना है ना, पहले ये आप थ्योरी लिख लेंगे। माना एक गोलीय कोश एक समान रूप से प्लस क्यू आवेश से आवेशित है, उसके कारण उसके कारण हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। उसके कारण क्या ज्ञात करनी है? वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। अब कैसे इसको ज्ञात करेंगे, आओ देखो, सबसे पहले मैंने आपको बताया था पिछले वाले लेक्चर में, पहले आवेश घनत्व निकालते हैं। क्या निकालते हैं? आवेश घनत्व। और उसके बाद क्या करते हैं बोलो? खत्म। अरे यार गॉसियन पृष्ठ खींचते थे, फिर उससे क्या करते थे? फ्लक्स निकालते थे। फ्लक्स के बाद क्या लगाते थे? किंतु परंतु लेकिन, ठीक है, फिर हमारा गॉस प्रमेय लगता था। वही काम यहाँ पर करना है। मान के चलिए इसका केंद्र क्या है? सी। इसकी त्रिज्या कितनी है? आर। ये सब चीज़ माना में चलेगा हमारा, ठीक है। कितनी है त्रिज्या इसकी? आर है। अब देखो हमें क्या करना है ना, मान के चलिए ना, एक हमारा बिंदु P हो सकता है अंदर भी हो जहां पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, हो सकता है बिंदु P कहाँ पे हो, इसके पृष्ठ पे हो, हो सकता है बिंदु इसके पृष्ठ से बाहर हो, ठीक है। अच्छा, इस डिस्टेंस को या इस डिस्टेंस को या इस डिस्टेंस को एक नए नाम से पुकारेंगे, इसका नाम होगा स्मॉल are. क्या होगा? Small are. अब यहाँ पे आप कंडीशन समझ लें, जब हम बाहर बात करेंगे ना तो ये आर इस कैपिटल आर से बड़ा होगा कि नहीं होगा, बोलो? ये इसके लिए हो गया, ठीक है। लेकिन जब पृष्ठ की बात करेंगे तो पृष्ठ पे क्या होगा, स्मॉल are बराबर हो जाएगा किसके, कैपिटल आर के। लेकिन यहाँ पे अगर बात करें तो यही आर है ना छोटा बढ़ जाए क्या, किससे, कैपिटल आर से, यानी कि यहाँ पे कैपिटल आर बड़ा होने वाला है और स्मॉल are क्या होने वाला है, छोटा। तो हमारे पास कितने स्थितियाँ बनेंगे, तीन। कितने स्थितियाँ बनेंगे, तीन। अब इन तीनों स्थितियों के लिए ना पहले हम बैठ जाएंगे निकाल के, क्या, आवेश घनत्व। तो आप देखिए आवेश घनत्व, बोलो मोहन प्यारे, आवेश घनत्व क्या होता है, घनत्व, ठीक है। इसको हम किससे शो करेंगे, सिग्मा से। ये कहेगा सर क्यू अपान कितना होता है, क्यू अपान आपका होता है क्षेत्रफल, तो इसका गुणा इसमें कर दो, क्यू इक्वल टू कितना आ गया बोलो, सिग्मा इंटू ए। क्या सिग्मा की वैल्यू निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं सर। सिग्मा इंटू ए का मान कितना है, फोर पाई। अच्छा ये वाला है ना, इसका रेडियस कितना है, कैपिटल आर, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, कैपिटल आर। ये ध्यान रखना, आवेश जिस क्षेत्रफल में फैला होगा उसी का रेडियस लेना है। तो यहाँ पे आपका क्या आएगा, कैपिटल आर स्क्वायर आएगा। ये आपका पॉइंट पी रहा। अब केस नंबर वन करते हैं। केस नंबर वन कहता है, स्थिति नंबर वन, जब बिंदु पी, जब बिंदु, जब बिंदु है ना पी जब बिंदु P बाहर स्थित हो, गोलीय कोश के कहाँ स्थित हो, बाहर, बाहर स्थित हो, ठीक है, स्थित हो, ठीक है। तो ये आपका एक छोटा सा हेडिंग। अब इसके अंदर बात करते हैं, कहेंगे बिंदु P स्थित है ना, इससे एक काल्पनिक पृष्ठ ऐसे गुजारेंगे, एक क्या गुजारेंगे, ऐसे काल्पनिक पृष्ठ गुजारेंगे। देखो टक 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 पहुंच गया, ठीक। अब हम क्या करेंगे ना, इससे बल रेखाएं बहुत सारी लिंकेज होंगी। तो देखो हम ऐसे खींचेंगे, इससे जो बल रेखाएं निकल रही हैं ना, वो यहाँ पे अगर एक छोटा सा पृष्ठ खींचा जाए, कितना खींचा जाए, डी ए, तो इससे और यहाँ पे प्रत्येक बिंदु पर इस मतलब इस आवेश के कारण इस काल्पनिक पृष्ठ, काल्पनिक पृष्ठ यानी कि गोलीय काल्पनिक पृष्ठ जिसे हम क्या कहेंगे, गॉसियन पृष्ठ पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता सब जगह कैसी हो, एक समान हो, ऐसे हम पृष्ठ खींचेंगे, ठीक है। अब हम कहेंगे सर यहाँ से मुझे थोड़ा सा फ्लक्स मिलेगा, क्या मिलेगा, फ्लक्स। तो हम बात कर रहे हैं कुल फ्लक्स के, कुल फ्लक्स, ठीक है। कुल फ्लक्स कहेगा सर अगर आप गॉसियन पृष्ठ खींच चुके हैं तो आप चलिए कुल फ्लक्स निकालिए। तो फाई कहेगा इंटीग्रेशन कर दो, क्या कर दो, इंटीग्रेशन कर दो, E dot D A, E dot क्या, डी ए। ये मानेगा नहीं, ये कर देगा, मानने वाला नहीं है सरकार, ये कर देगा, है ना। ये तो एक समान है, बाहर आ गया खटाक से, ये इसके पास आएगा, बात करेगा, कहेगा हमारे साथ चलोगे, ये कहेगा बिल्कुल चलूँगा, ठीक है। तो इसका जो एरिया आएगा, गॉसियन पृष्ठ का एरिया कितना होगा, फोर पाई आर स्क्वायर होगा। एक गोला ही तो खींचेंगे यार, क्या होगा, फोर पाई आर स्क्वायर. जब कुल फ्लक्स आ जाए तो आपको मैंने बताया था क्या लगाना है, किंतु गॉस प्रमेय से, कौन से प्रमेय से, गॉस प्रमेय से, प्रमेय से आप जानते हैं, क्या जानते हैं बोलो, हम जानते हैं, तुम याद क्या करोगे। क्यू अपान कितना होता है, एप्सिलॉन नॉट. क्यू का मान है अपने पास, ये रहा, तो फाई इज इक्वल टू आपके पास आ जाएगा कितना, क्यू का मान रखो ना यहाँ से उठा के, sigma into four pi R square upon कितना, एप्सिलॉन नॉट का मान, एप्सिलॉन नॉट का मान नहीं रखना है यार, फाई का मान रखना है यहाँ पे। फाई का मान कितना है ये, E into four pi R square. तो फोर पाई फोर पाई गए, इस ई को है ना नीचे भेज दो, कहाँ पे भेज दो, देखो आर स्क्वायर को नीचे भेज दो, तो ई इक्वल टू आपके पास क्या गया, ई इक्वल टू क्या आया बोलो, चलो इसको ऊपर से मैं नोट कर दे रहा हूँ, है ना। ई इक्वल टू आपका कितना आया, अरे यार देखो आर स्क्वायर को नीचे भेजो आप, तो आपको ऊपर क्या मिल जाएगा, सिग्मा आर स्क्वायर अपान ये नीचे आएगा epsilon naught into R square. अच्छा एक चीज़ देखो, ये सब चीज़ है ना इसमें फिक्स है, तो मैं कह सकता हूँ जो ई होगा ना निर्भर किस पर करने वाला है, आर स्क्वायर पर निर्भर करने वाला है। यानी कि जब आपका बिंदु पी बाहर होगा ना तो वो इसके दूरी पर क्या करने वाला है, निर्भर करने वाला है। अब हम बात करेंगे स्थिति नंबर सेकंड, स्थिति नंबर सेकंड यानी कि केस नंबर सेकंड। यहाँ पे क्या होगा, जब है ना बिंदु पी यहाँ पर ना होकर के कहाँ पर हो, इसके पृष्ठ पर हो। जब बिंदु है ना पी गोलीय पृष्ठ के, यहाँ पे आप गोलीय लिख लेना, गोलीय पृष्ठ के बाहर स्थित हो, जब बिंदु पी गोलीय, गोलीय पृष्ठ पर स्थित हो, पर स्थित हो, है ना। तो अब आप क्या करेंगे, ठीक है, क्या करने करेंगे आप बोलो, कहेंगे सर जब बिंदु है ना पी कहाँ पे स्थित है, इसके पृष्ठ पर, तो उससे हम एक काल्पनिक पृष्ठ खींच देंगे इसके पृष्ठ से होता हुआ। हम भाई उसी पृष्ठ पर खींचेंगे तो सेम जो क्षेत्रफल इसका होगा वही क्षेत्रफल हमारे गॉस, गॉस यानी कि गॉसियन पृष्ठ का होगा। तो कोई बात नहीं, फ्लक्स की अगर बात किया जाए तो ये कहेगा सर ये सब जगह वैद्युत क्षेत्र क्या रहने वाला सेम, तो आप इंटीग्रेशन किसका करेंगे, छो उसी क्षेत्रफल का करेंगे। यहाँ पे एक छोटा सा क्षेत्रफल काट लो, ठीक है, डी ए की दिशा और वैद्युत क्षेत्र की दिशा सब एक दिशा में होंगे, है ना। तो फाई इक्वल टू कितना आ गया ई, इसका इंटीग्रेशन कर देंगे कितना आ जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर. अच्छा इस चीज़ को है ना आप ऐसे भी लिख सकते थे ब्रैकेट में, देखो आर है ना ये वाला केस, आर ग्रेटर है किससे, कैपिटल आर से, और यहाँ पे क्या लिख सकते हो, आर बराबर होगा किसके, कैपिटल आर के, क्योंकि यहाँ पे रखना पड़ेगा आपको। देखो फाई आ गया, क्या दिक्कत है। हाँ वैसे मैं यहीं से कर सकता था इसके आंसर को, लेकिन कोई बात नहीं, आओ यहीं पे फाई आ गया। और गॉस प्रमेय से क्या होगा, गॉस किंतु परंतु भूल गए यार लगाना, किंतु किंतु गॉस प्रमेय से, गॉस प्रमेय से क्या होगा, phi equal to Q upon epsilon naught, उठा के मान यहीं पे रख दो फटाफट सबका, ठीक है। तो आपको क्या मिल जाएगा भाई, रखो रखो ना, तो कुल मिला के यही काम देखो हम कर रहे हैं दोबारा, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से आप डायरेक्ट ये लिख लेते हैं भाई, कितना आएगा Electric Field, सिग्मा अपान, अरे नहीं आ रहा तो ये देखो फाई का मान ये रखो, हाँ लो ई इंटू कितना फोर पाई आर, और जहाँ पे क्या स्मॉल आर है ना वहाँ पे क्या लिख सकते हैं, कैपिटल आर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत बोलो, कैपिटल आर स्क्वायर।
और क्यू का मान कितना है, ये सिग्मा इंटू, सिग्मा इंटू बोलो कितना, four pi R square, capital R square यार। और यहाँ पे क्या रहने वाला है, एप्सिलॉन नॉट। देखो ये और ये सब कट गए, ई बराबर कितना बचा आपका, सिग्मा अपान एप्सिलॉन नॉट। अच्छा देखो सिग्मा भी कांस्टेंट है और एप्सिलॉन नॉट भी क्या है, कांस्टेंट, यानी कि पृष्ठ पर, पृष्ठ पर जो आपका क्षेत्र आया है, वैद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता आई है ना, क्या तीव्रता बोलो यार, क्या आई है तीव्रता, वो कैसा आया भाई, ये भी कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट, टोटल कैसे हो गए कांस्टेंट, यानी इनकी वैल्यू एक फिक्स है, ठीक है। यहाँ पे ये इस पे निर्भर करते थे और ये यहाँ पे। अब देखो अगर मुझे इसके अंदर निकालना है ना, केस नंबर कौन सा, case number third, case number third, जब बिंदु P है ना कहाँ पे स्थित हो बोलो, जब बिंदु P गोलीय कोश के, गोलीय कोश के अंदर, अंदर स्थित हो, स्थित हो, तो अब आप देख सकते हो बहुत अच्छी तरह से हो, यानी कि आर जो होगा ना लेस देन किससे, P से, है आर आपका क्या हो गया, छोटा पड़ गया किससे, कैपिटल आर से, तो यानी कि कैपिटल आर क्या होगा यहाँ पे, बड़ा होगा, स्मॉल आर क्या होगा, छोटा। अब देखो अगर इसी बिंदु P से एक, देखो P से है ना एक ऐसे काल्पनिक पृष्ठ खींचा जाए तो क्या इसके अंदर कोई आवेश है, इसके अंदर कोई आवेश है, नहीं है ना। गॉसियन सरफेस कहता था सर मुझे ऐसे खींचना है कि उसके अंदर आवेश फंस जाए, तो यहाँ पे आवेश क्या है, जीरो है, यहाँ पे कुल आवेश क्या है, जीरो है, तो फाई का मान क्या आया, जीरो, फाई जीरो है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी क्या होगा, जीरो होगा। फाई अगर जीरो है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी क्या होगा, जीरो होगा। तो आपको समझ में आया कि नहीं आया? तो इसका एक बहुत अच्छा सा एक ग्राफ बनने वाला है, इस ग्राफ को आप देख लीजिए। देखिए ये ग्राफ है, ठीक है। अगर मैं इस गोले को बना लूँ आर त्रिज्या का, कितने त्रिज्या का, आर त्रिज्या का, ठीक है, कैपिटल आर त्रिज्या का है, तो ये कहता है सर गोले के अंदर, देखिए गोले के अगर अंदर बात किया जाए, अंदर कितना आया था, जीरो आया था ना, तो जीरो वाली लाइन ये है, ये मान के चलिए आपका इलेक्ट्रिक फील्ड है और ये क्या है, आर है। देखो ना यहाँ पे जितने रिलेशन शो कर रखे हैं हमने, है ना, वो आर कांस्टेंट, ये जीरो, इन्हीं तीनों चीज़ों को दिखाना है। तो देखिए जब तक आपका स्मॉल आर है ना कैपिटल आर के बराबर नहीं होता इधर इस रीजन में, ठीक है, यानी कि आर से बड़ा क्या होता है कैपिटल आर, ये जीरो है आपका, ठीक है, ये आपका क्या है, जीरो, या मूल बाँध सकते हैं, जो मूल बिंदु है ना वहाँ पे पॉइंट कौन सा होगा, जीरो कॉमा जीरो, वो मान लिया, ठीक है। अब देखिए इधर आपका Electric Field क्या रहने वाला है, जीरो, क्योंकि अंदर की बात हो रही है ना, देखो अंदर हमारा Electric Field क्या होगा, जीरो। और जैसे ही हम इसके पृष्ठ पे पहुंचेंगे, जैसे ही हम कहाँ पे पहुंचेंगे, इसके पृष्ठ पर, तो तुरंत इसका Electric Field क्या हो जाएगा, नियतांक होगा। क्या होगा, नियतांक। और उसके बाद जैसे हम कोशिश करेंगे बाहर निकलने की, तुरंत ये घटने लगेगा, कहेगा दूरी बढ़ा तो Electric Field घटा। ये देखो ये इसका ग्राफ बनेगा ई अनुक्रमानुपाती वन अपान आर स्क्वायर. तो ये वो केस है, इधर आर बड़ा होगा किससे, कैपिटल आर से, ठीक है। तो ये आपका एक टाइप से आपका क्या हो गया भाई, एक ये बहुत प्यारा सा ग्राफ बन गया आपका, ठीक है। आप इसको नोट करिए और अच्छे से जहाँ जहाँ मैंने थ्योरी बताया उसको आप साथ में ना नोट करते हुए चलिए। चलिए आपसे मिलते हैं एक और नेक्स्ट डेरिवेशन में, आप इसको है ना नोट करिए। अब देखिए प्यारे बच्चों, हम बात करते हैं अब एक हमारे पास क्या है, अचालक है। क्या है, अचालक। और वो अचालक ऐसा एक गोला है। क्या है, गोला है। अब उस गोले के कारण है ना हमें क्या निकालनी है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। क्या निकालनी है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो आओ इसके बारे में हम स्टडी करते हैं। हमारे पास क्या है, एक अचालक है, कैसा आवेशित है, एक समान रूप से आवेशित है, वो भी क्या है आपका गोला। और इसके कारण क्या निकालना है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो देखो एक हमारे पास क्या है, गोला है। गोला कैसा है, अचालक है। पहले अचालक के बारे में समझ लेते हैं। तो देखो क्या है कि भाई जो अचालक होते हैं ना, उसके अंदर जो आवेश होते हैं ना, बाहर भी होते हैं और धंसे भी होते हैं। जैसे आपने प्लास्टिक वाला बॉल देखा होगा, पूरी तरह से मान लो ठोस है, अब उसके अंदर कुछ ऐसे कलर के पार्टिकल डाल दिए जाएं जो पृष्ठ पर भी हों और उसके अंदर भी हों। अब भाई पृष्ठ पर भी हैं और उनके अंदर भी हैं, तो इसके कारण कुछ अलग ही आपका आएगा क्या, Electric Field. तो अब हमें क्या करना है, वैद्युत क्षेत्र निकालना है, बाहर भी निकालना है, अंदर भी निकालना है और सब जगह निकालना है। और देखो एक टाइप से ये पृष्ठ नहीं है, ये पूरा आयतन है। क्या है, आयतन है। जैसे यहाँ पे मैं बात करूँ, एक हमारे पास क्या है, ये मान के चलिए गोला है, ठीक है, और इसमें जो आवेश है ना, इसके अंदर भी धसे हुए हैं। देखो ऐसे हम बना देते हैं, ठीक है, ये ठोस है पूरा, दिखा कि नहीं दिखा, चमका, अरे बोलो यार, चमका कि नहीं चमका, लिखो, चमका कि नहीं चमका, चमका लिखो, ठीक है। अब उसके बाद हमें क्या करना है ना, अब इसी, अब इसको आवेश दिया जाता है ना, कुछ आवेश कहीं अंदर कहीं बाहर, कहीं अंदर कहीं बाहर, कहीं कुछ पृष्ठ पर, ऐसे यहाँ पे छिछिया लेदर है, ठीक है। अब देखो अब इन आवेश के कारण हमें क्या निकालना है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। क्या निकालनी है? वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अब हमारा पॉइंट है ना, पी अंदर भी हो सकता है, पृष्ठ पर भी हो सकता है, और कहाँ पर हो सकता है? हाँ, बाहर भी हो सकता है। वही तीनों केस जो अभी पहले किया था, हाँ करेंगे तो वैसे, लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पे जो कुल आवेश है ना, क्षेत्रफल में नहीं फैला है, आयतन में फैला है। अगर इसकी त्रिज्या कितनी हो, कैपिटल आर, तो इसका आयतन कितना होगा, चार बटे तीन पाई आर क्यूब होगा। ये इस गोले का क्या है, आयतन है। तो हमें यहाँ पे अगर आयतन घनत्व निकालना हो, आयतन घनत्व, अगर आपका आयतन घनत्व कितना है, आयतन घनत्व को हम रो से शो करते हैं, तो रो इक्वल टू ये कहेगा सर आपका आवेश जो है ना वो आयतन में फैला है, इसका इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, क्यू इक्वल टू क्या आ गया, रो इंटू we. अब इस वी की वैल्यू अपने पास है, बोलो है कि नहीं है? बिल्कुल है। Q equal to rho V की वैल्यू कितनी है, ये उठा के पटक दो यहीं पे, four by three pi R cube. आवेश आ गया, क्या आ गया, आवेश। अब आप कहेंगे अब क्या करें, चलो इसी का यूज करते हैं। अब यहीं पर हम यूज करेंगे काल्पनिक पृष्ठ। देखो हमें इस पी बिंदु पर क्या निकालना है, वैद्युत क्षेत्र। तो हम ऐसा एक पृष्ठ खींचेंगे जो हमारा काल्पनिक पृष्ठ गोलीय हो और इसी के पृष्ठ से होके जाए। ठीक है, किससे होके जाए, इसी बिंदु पी से होके जाए। अब आप ये देख सकते हो, मान के चलिए ना, इसके लिए आर जो होगा ना बड़ा होगा किससे, इस कैपिटल आर से। तो यहाँ पर देखिए लिखेंगे काल्पनिक पृष्ठ से, काल्पनिक पृष्ठ से संबद्ध फ्लक्स कितना आएगा, फ्लक्स तो फाई बराबर, भाई हमने काल्पनिक पृष्ठ मान लिया है ना। अच्छा यहाँ पे आपको ये लिखना पड़ेगा कौन सा वाला केस कर रहे हो, क्योंकि यहाँ पे कितने केस बनेंगे, तीन केस बनेंगे। कितने बनेंगे, तीन। तो केस नंबर वन आप लिखेंगे जब बिंदु, बिंदु कौन सा बिंदु, पी, कौन सा बिंदु, पी, कौन सा बिंदु बोलो, पी। जब बिंदु पी है ना गोले के बाहर स्थित हो, गोले के, गोले के बाहर, बाहर स्थित हो, कहाँ पे स्थित हो, बाहर स्थित हो। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं, देखिए हमारा कंसेप्ट क्या है, हमें अंदर भी निकालना है वैद्युत क्षेत्र, पृष्ठ पर भी निकालना है और बाहर भी निकालना है। तो ये हमारा पहला केस है बाहर वाला। कौन सा केस है, बाहर वाला। अब हम इसके बारे में स्टडी करेंगे। तो देखो हम क्या करेंगे, एक काल्पनिक पृष्ठ ऐसे खींच देंगे और मान लेंगे एक गोल, गोलाकार है और इसकी त्रिज्या कितनी है, इसकी कितनी होगी त्रिज्या, स्मॉल आर है। ठीक है, और मान लेते हैं ये जो बिंदु P है ना, ये इसी के पृष्ठ पर स्थित है। तो यहाँ पे लिखेंगे काल्पनिक पृष्ठ, यानी कि लिख सकते हैं गॉसियन। काल्पनिक पृष्ठ को क्या कहते हैं, गॉसियन पृष्ठ, गॉसियन, गॉसियन पृष्ठ से, पृष्ठ से संबद्ध संबद्ध फ्लक्स कितना आएगा? फ्लक्स बोलो, फाई बराबर कितना होता है? इंटीग्रल ए, यहाँ पे मान के चलिए छोटा सा क्षेत्रफल हमारा इधर है डी ए, ठीक है। तो ये कहेगा सर भाई ऐसा पृष्ठ खींचेंगे सब जगह, हर एक एक बिंदु पर इसके इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या होनी चाहिए? सेम होनी चाहिए। अब दूरी बराबर है तो सेम तो होगा ही होगा। यहाँ पे क्या आ जाएगा? डी ए, डी ए नहीं आएगा, बोलो डी ए आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। आएगा कि नहीं आएगा? बोलो आएगा, क्योंकि हमें किसका अवकलन करना होता है? पृष्ठ का, ठीक है। तो फाई is equal to हम इंटीग्रेशन किसका करेंगे? डी ए का करेंगे। ई बोलो क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? इंटीग्रेशन हमारा किसका होगा? डी ए का होगा, ठीक है। अब इसको मैं इधर कर रहा हूँ, देखो हम क्या करेंगे भाई, यहाँ पे इंटीग्रेशन किसका करना है? डी ए, तो फाई बराबर कितना गया? ई डी ए आ गया, सिंपल सा। अब इसके बाद क्या होगा? डी ए इंटीग्रेशन इसका करना था, कुल मिला के ए बन जाएगा, क्या बनेगा? ए। और बताओ एक गोले का पूरा पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना होता है? नहीं याद है? अरे यार फोर पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। ये गॉसियन पृष्ठ का क्या हो गया? क्षेत्रफल हो गया। अब यहीं पर क्या लगाएंगे? किंतु गॉस प्रमेय से, कौन से प्रमेय से? गॉस प्रमेय से हम जानते हैं कुछ प्रमेय से, फाई बराबर क्या होता है? क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट. उठा के मान यहीं पे पटक दो, उठा के मान क्या करना है? पटकना है। फाई इक्वल टू कितना, क्यू का मान कितना आया था ये रो इंटू चार बटे तीन पाई आर क्यूब अपान एप्सिलॉन नॉट. और यहाँ पे फाई का मान रखना था, फाई का मान कितना आया था ये, ठीक है। तो अभी रख देता हूँ, देखो फाई का मान रखो यहाँ पे, ये E four pi R square equal to ये रखेंगे रो इंटू चार बट्टे तीन pi R R R cube, ठीक है। और यहाँ पर नीचे आपका क्या जाएगा? Epsilon naught. Four pi four pi ये कट गया आपका, और ये तीन नीचे आ जाएगा और रो आर क्यूब ऊपर बच जाएगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड आप देखिए ध्यान से, rho R cube upon three epsilon naught R square, यानी कि जो ई है ना वो किस पर डिपेंड करता है? बाहर निर्भर करेगा वन अपान आर स्क्वायर पर। क्यों? क्योंकि ये सारे टर्म आपके क्या हैं? कांस्टेंट हैं। क्या है? कांस्टेंट हैं। तो ये इस पर निर्भर करने वाला है। यहाँ पे स्क्वायर है तो यहाँ पे स्क्वायर आप लगा दीजिए, ठीक। ये पहला केस हो गया। अब हम बात करेंगे जब बिंदु कहाँ पर स्थित हो, सतह पर।
जब बिंदु है ना, केस नंबर कौन सा है, सेकंड है, ये फर्स्ट था ये सेकंड है। जब बिंदु P पृष्ठ पर हो, पृष्ठ पर स्थित हो, स्थित हो, तो देखो ध्यान से, पृष्ठ पर स्थित है यानी कि आर बराबर क्या होगा, कैपिटल आर के इसी में वैल्यू पुट कर दो उठा के, तो ई ध्यान से देखो ई इक्वल टू आपका कितना आ जाएगा, यहाँ पे रख देंगे ना, जहाँ जहाँ आपका क्या होगा स्मॉल are है ना, वहाँ पे क्या रख देंगे, कैपिटल आर रख दो उठा के, कोई दिक्कत नहीं। R cube upon three epsilon naught R square की जगह क्या रखेंगे बोलो भाई, कैपिटल आर स्क्वायर, ये इसको काट देगा खचाखच। यहाँ पर देखिए सिग्मा, यहाँ पे क्या है भाई, आर बचा एक, थ्री एप्सिलॉन नॉट, देखो आर भी कांस्टेंट है, सिग्मा भी कांस्टेंट है और थ्री एप्सिलॉन नॉट भी कांस्टेंट है। तो ई हम कह सकते हैं, ई क्या कह सकते हैं भाई, कांस्टेंट है। ये कैसा है, कांस्टेंट है। ये भी एक रिजल्ट आ गया, इसको भी आपको ध्यान रखना है। अब देखिए, अब हम बात करने जा रहे हैं अंदर, कहाँ पे बात कर रहे हैं, अंदर। तो देखो ध्यान से, अगर इसके अंदर कोई एक पृष्ठ खींचा जाए ऐसे करके, है ना, जो बिंदु पी से होके जाए, तो अब हमें क्या है ना, गॉसियन पृष्ठ में, गॉसियन पृष्ठ के अंदर जो आवेश आएंगे ना, ये वाले आएंगे। इसके अंदर कितने आवेश आए, मान के चलिए इनको हम ऐसे ऐसे शो कर रहे हैं, ये जो आवेश की मात्रा है वो क्यू डैश है, कितनी है, क्यू डैश है। तो देखो कभी भी इसका घनत्व तो नहीं बदलता है, आवेश बदल जाए लेकिन घनत्व तो नहीं बदलता है। केस नंबर थर्ड की बात करने जा रहे हैं, ठीक है। लिखेंगे गॉसियन पृष्ठ के अंदर, गॉसियन पृष्ठ, पृष्ठ के अंदर, भाई ये हमने क्या खींचा है, गॉसियन पृष्ठ खींचा, गॉसियन पृष्ठ के अंदर कुल आवेश, कुल आवेश आपने कितना लिया है, क्यू डैश लिया है। तो ये कहेगा सर सिग्मा इंटू क्या होता है हमारा मान, सिग्मा इंटू कितना, किस में फैले हैं, अरे ना आयतन में फैले हैं ना, इसका रेडियस कितना होगा, स्मॉल are. और केस नंबर थर्ड यानी कि ध्यान रखना यहाँ पे लिख दो है ना, केस नंबर थर्ड यानी कि जब आर छोटा पड़ जाए किससे, कैपिटल आर से, या आप ये भी लिख सकते हैं जब बिंदु पी है ना पृष्ठ के अंदर स्थित हो, किसके अंदर, पृष्ठ के अंदर, यानी कि गोलीय पृष्ठ के अंदर, ये आप लिख लेना, ठीक है, यहाँ पे जगह नहीं है। अब देखो यहाँ पे सिग्मा का मान ये उठा के रख सकते हैं कि नहीं रख सकते हैं, बिल्कुल रख सकते हैं। क्यू डैश इक्वल टू यहाँ पे क्या आ जाएगा, क्यू अपान क्या, वी, और ये जो आयतन है ना ये वी डैश है, ये इसका आयतन है, हाँ, जबकि ये वाला आयतन है ना इसका है, ये वी है और ये आपका क्या है, वी डैश, ठीक। तो वी डैश में जो आएगा आयतन चार बटे तीन पाई कैपिटल आर क्यूब, और इसके आयतन में क्या आएगा, चार बटे तीन पाई, हम बोलो कैपिटल आर क्यूब, ये और ये कैंसिल आउट हो गए। क्यू डैश इक्वल टू कितना आया, क्यू आर ए यार यहाँ पे क्या आएगा, क्यू, ठीक है, सही है एकदम, ठीक। और आ जाओ, क्यू आर क्यूब अपान कितना, कैपिटल आर क्यूब, ये आपका आवेश आ गया। मतलब इस पूरे आवेश का कितना आवेश आया, इतना, R cube upon capital R cube, ठीक है। ये आवेश हमारे पास इस पृष्ठ के अंदर होगा। तो अगर हम फ्लक्स की बात करें, किसकी बात करें, फ्लक्स, तो ये कहेगा sir phi equal to E into इसका पूरा एरिया कितना होगा, फोर पाई आर स्क्वायर. किंतु, किंतु है ना, गॉस प्रमेय से, किस प्रमेय से, गॉस प्रमेय से, ठीक है, ये आपका क्या होगा, फाई इक्वल टू क्या होता है, Q upon epsilon naught, Q upon क्या होता है, एप्सिलॉन not. बोलो नहीं आ रहा है समझ में, ठीक है। देखो फाई का मान उठा के रख दो ना, ये E into four pi R square, Q का मान क्यू डैश यहाँ पे रखा जाएगा, क्योंकि इस, इस वाले गॉसियन पृष्ठ के अंदर ये वाले आवेश हैं क्यू डैश, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा, कहाँ गया ये, क्यू आर क्यूब अपान क्या, कैपिटल आर क्यूब, और यहाँ पर नीचे क्या रहेगा, एप्सिलॉन नॉट. और इसे सॉल्व कर लो खटाखट। अब तो आर स्क्वायर से ये कट जाएगा, यहाँ पे क्या आएगा, आर पावर वन, फोर इधर आ जाएगा, तो ई इक्वल टू कितना मिला आपको, आ, कितना मिल गया, कितना मिल गया बोलो, आ, ये तो क्यू तो नीचे रहने वाला है और एक आर ऊपर रहने वाला है आपका, और ये सब नीचे आ जाएंगे, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, और यहाँ पर नीचे क्या आता है, आर क्यूब। आप ध्यान से देखो ये सारे टर्म आपके क्या हैं, कांस्टेंट है, बोलो हैं कि नहीं है। तो ई जो है ना वो डिपेंड किस पर करेगा, केवल निर्भर करेगा किस पर, स्मॉल are पर। किस पर करने वाला है, आर पर। पहले आप देखिए फर्स्ट नंबर में ये किस पर डिपेंड किया था, पहले नंबर में वन अपान आर स्क्वायर, यानी कि बाहर अगर बात करेंगे आर बढ़ेगा तो इसका Electric Field कम हो जाता है, लेकिन अगर पृष्ठ पे बात करें तो क्या, क्या होता है, कांस्टेंट, क्या होता है, कांस्टेंट, ठीक है। लेकिन अगर अंदर बात करें तो जैसे जैसे दूरी बढ़ेगा वैसे वैसे Electric Field भी बढ़ेगा। अच्छा, इस लाइन से ये क्लियर हो रहा है ना आपको, सबसे ज़्यादा Electric Field उसके पृष्ठ पर मिलने वाला है, ठीक है। तो ये रिलेशन ये शो करता है। चलो देखते हैं कैसे इसका ग्राफ बनाना है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इस चीज़ को है ना थोड़ा सा हटा देता हूँ, थोड़ा सा हटाता हूँ, ठीक है। इसको आपको ध्यान रखना है, मैं डायग्राम हटा रहा हूँ, है ना, इतना नोट हो गया ना, ठीक। देखो इसका एक ग्राफ है बहुत प्यारा सा सुंदर सा, इसको समझते हैं, ठीक है। अब ये आपने देखा, अगर एक हमारे पास क्या है, गोला है, क्या है, जैसे मान के चलिए इसका ये एक्सिस है, ठीक है। यहाँ पे एक काम करते हैं, हम एक गोला रख देते हैं, क्या रख देते हैं, हाँ गोला रख देते हैं यार। बोलो समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? चलो अच्छा इसको इतना नोट कर लो, फिर मैं करा रहा हूँ, ठीक है।
अब देखो आपका शायद ये नोट हो गया होगा, है ना। तो पहले नंबर तो ये एक गोला यहीं पर प्यार से बना लो, ये गोला हो गया, ये इसका सेंटर पार्ट हो गया, यानी कि यहाँ पे आर बराबर क्या होने वाला, जीरो। अच्छा इसको देखो, अगर आर का मान जीरो हो जाए तो Electric Field क्या हो जाएगा, जीरो। तो ध्यान रखें अचालक पर कब वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता जीरो हो सकती है, जब उसका आर गॉसियन पृष्ठ का त्रिज्या क्या हो जाए, जीरो। यहाँ पर ये जीरो से स्टार्ट होगा और इसके सरफेस तक बात करना है, ठीक है। तो ये कहेगा सर सरफेस वाली एक लाइन ऐसे आप खींच लो ऐसे, ठीक है। ये कहेगा देखो ई प्रोपोर्शनल किसके है, आर के, यहाँ पर भी पावर कितना है वन और यहाँ पर भी पावर कितना है वन, यानी कि इनका जो ग्राफ बढ़ेगा ना एक स्ट्रेट लाइन में बढ़ेगा। किसमें बढ़ेगा, एक स्ट्रेट लाइन में ऐसे, ठीक है। और उसके बाद जब ये तो वो केस था जब आर से बड़ा था क्या, कैपिटल आर, और ये वो केस है जब आर बराबर क्या है, कैपिटल आर। तो यहाँ पे क्या रहने वाला है, कांस्टेंट। क्या रहने वाला है, कांस्टेंट। ये वाला केस है जब आर बराबर क्या है, आर। अब उसके बाद आगे अगर बढ़ें, ठीक है, इधर अगर हम बात करें, ठीक है, ये आपका आर है और ये क्या है, ई। तो देखो इधर बढ़ेंगे तो Electric Field घटेगा, तो इसका ग्राफ कुछ यूँ बनेगा, E one upon R square. ऐसे सेम इधर भी, ठीक है, E proportional one upon R square. बात समझ में आया कि नहीं आया? तो आप ऐसे प्यार से ये डायग्राम बना लेंगे। अंदर कहाँ पे फील्ड जीरो हो सकता है, इसके केंद्र पर, और कहीं जीरो होने वाला नहीं है। जबकि चालक में क्या होता था, अंदर घुसे तुरंत क्या हो गया, जीरो हो गया, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा, इसको आप नोट करिए, ठीक है। अब देखिए, अब हम जो बात करेंगे है ना, अगले नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे, और इसी चैप्टर से कुछ इंपॉर्टेंट हमारा क्या होगा, कुछ क्वेश्चन होंगे, है ना, उनको हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। यहाँ तक आपका ये थ्योरी पार्ट रहा, आप इसको अच्छे से तैयार करें। ये सब चीज़ आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा। चलिए मिलते हैं आपसे एक बहुत ही अच्छे से लेक्चर में, तब तक आप खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए।